तो आज भी बहुत सारी अपडेट्स हैं साथ में आपके लिए मैं लाया हूँ एक आईफॉन 15 जैसे कि मैं नूर भाई ने जीता है तो सबसे पहले बात करें विडिया हीरा सॉंग की तो इस सॉंग ने 1.4 मिलियन लाइक के साथ में पूरे 25 मिलियन विउस कंप्लीट कर लिये हैं लेकिन बैड निउस ये है कि आज पूरे 12 दिन के बाद ये सॉंग ट्रेंडिंग नंबर 1 से हट चुक है मतलब पहले 11 दिन तो इसको कोई भी नंबर 1 से हटा नहीं पाया लेकिन 12 दिन के बाद थोड़ी अजीब चीज हो गई अजीब मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप नंबर 1 वाले सॉंग को एक बार देखोगे तो आपको भी हसी आ जाएगी सॉंग का नाम है चोली के पीछे जिस पे 25 मिलियन विउस हैं लेकिन लाइस अगर आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ एक लाग पचास जार मतलब यूट्यूब भी पता नहीं कौन सा नशा करता है जिसके सॉंग पे इतने सारे फेक व्यूज हैं और लाइक्स बिल्कुल है ही नहीं वो सॉंग नंबर 1 पे आ चुका है वहीं दूसरी तरफ जिस सॉंग पे 1.4 मिलियन लाइक्स हैं उस सॉंग को यूट्यूब ने नंबर 2 पे कर दिया है अब असली सवाल यह है कि व्यूटिया हीरा सॉंग को नंबर 1 पे हम कैसे लाएं तो सारे फैंस सुन लो इस गाने को आप जितने भी सुन सकते हो सुनो इस पे जितने भी कमेंट्स कर सकते हो करो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि यूट्यूब इसे फिर से नंबर 1 पे लेके आ जाए खेर बढ़ते हैं नेक्स अब्लेट की तरफ तो जैसे कि आपको पताएए कि अपने हनी पाजी ने होली वाले दिन जियान को कितना गंदा पेला था सो इसी चीज को लेके अभी अभी धीरू मौंचिक का एक वीडियो सामने आया है जिसमें उनका क्या कहना है आप लोग छोटी सी क्लिप देख लो जाइस अनदर दिन अनदर लफडा इस बार लफडा फिर से हुआ हनी सिंग और बात सागे बीच वे सो होली पे जो हनी सिंग का कॉंसर्ट दा हूँ अहाँ पर पफॉर्म करते हो हनी सिंग ने ये बोला और मेरे कर सब बोलते हैं जवान तो रिप्लाइगरो मैं क्यो रिप्लाइगरो तुम लोग अल्लेडी उसकी भाजू देगर रखें बाई ये क्या हो रहा बाई हाँ पर क्या हो रहा बाई गाली के लोच में उतर आए ये तो सिदे ये सबनी ये सबनी सिद्य महार पिटाई नहीं मजा मैं चाहता हूँ कॉलैप करें ये साथ मैं और गाना बनाए एक वॉल्यूम टू तो कॉलैप तो कभी नहीं होगा क्योंकि जियान भाई ने जितनी गंदी गंदी हरकत की है वो शायद ही कोई आर्टिस्ट करता होगा इसके उपर एक बहुत इंपॉर्टन चीज मैं अभी बताने वाला हूँ लेकिन पहले हम लोग बात करें कि कैसे आप जी सकते हो एक आईफ स्क्राइबर्स के लिए वैलिड है मेगा कॉंटेस में तो आप लोग एक करोड जी सकते हो लेकिन अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हो तो आपको सीधर 20% एक्षा कैस्ट भी मिल जाएगा सो माई 11 सरकल एप को डाउनलोड करो और मुंबई वर्स हैदराबाद मैच की टीम बनाओ खेर अभी हम लोग बात करें उस चीज की जिसके बारे में मैंने बोला था तो सीन कुछ ऐसा है कि हनी पाजी और जियान कोंट्रोवर्सी में एक रियक्शन चैनल का एक वीडियो सामने आया है जिसमें उनका कहना है कि जियान की ठोकाई वगेरा होती है वो हनी पाजी की टीम से पेड़ कैम्पेइन है जब जियान जियान बाश्या को सब लोग बोल रहे थे डेफिनिटली इतने पेजिस वे ले नहीं है कि हराज में एक ही टाइप का मीम टेंप्लेट डाल रहे है लेकिन सब बाश्या के खिलाफ डाल रहे थे सो जैसे कि आपने सुना भाई ने बहुत जल्दी बोल दिया कि जियान भाई के खिलाफ पेड़ कैम्पेइन चलता है लेकिन ये भाई उस टाइम पे एकदम चुप थे जब हनी पाजी के खिलाफ असली वाला पेड़ कैम्पेइन चल रहा था गिरफतर नाम का भड़वा हनी पाजी के डिप्रेशन अब आप उसे पेड़ कैम्पेइन बोलती हो तो वो आपकी घटिया सोच है शायद भाई को ये चीज नहीं पता कि हनी सिंग के फैंस नहीं बलकि पूरी की पूरी जनरेशन है अगर कोई भी कुछ भी फाल्तू बोलता है तो उसका हाल बहुत बुरा होता है इसको पेड़ क परसंद आई हो तो लाइक का बटन दबाके जाना माई 11 सरकल अप को भी डाउनलोड कर लेना 20 परसंद एक्स्रा कैश आईफोन 15 एक करोड और सुवी कार जीतने के लिए बाकी मिलता हूं मैं आपको नेक्स वीडियो में तिल देन बबाई